मुहतरन प्रफेसर इबने करवल साहब से गुजारिश करती हूँ कि वो सदारती करिमास से नवाजें पांच मिनट हैं हम दोनों के पास जिसमें से दो मिनट मेरे पास और तीन इनके पास सीनिय आइटी की वजासे तफसरा तो सबकी खामोशी बता रही है कि बहुत अच्छे लगे सबको खवातीनों हजरात पहले तो मैं कलाम साथ को मुबारक बात दूँ कि इन्हों ने हैदरबाद की जमीन पर दाग दहलवी को याद किया और मुझे पिछले चार पाच महीने से मैं इस सेमिनार से मुतालिक एक एक बास से वाकिफ हूँ कि ये किन किन परेशानियों से गुजरे हैं और किन हालात में इन्होंने ये सेमिनार मुनकित किया है ये वाकि ही इनका जिगर है कि इन्होंने अपने रुफगा के साथ रुफगा की मदद से खुद और अपने शेख जामिया की मदद से तनहा ये काम किया है काफी बहुत मेहनत करनी पड़िये गुजिश्टा तीन-चार महीनों से एक एक वास से मुझे वाकिफियत रही है बेरहाल मैं इस बात के लिए ना सिर्फ इन्हें बलके इनके शोवे उर्दू को और इनकी युनस्टी को मुबारक बात देता हूँ कि उन्होंने सिर्फ उनकी महब्बत में ये सब लोग जो यहां जमा हैं शुमाली हिंद के तीन-तीन-चार-चार दिन वरना कोई आप देखें इतने बड़े-बड़े इंटरनेशनल सेमिनार होते हैं हम लोगों में से कोई भी शख्स एक दिन या दो दिन से ज़्यादे क्याम नहीं करता ये सिर्फ इनकी महब्बत है कि इन्होंने मजबूर किया अपनी महब्बत से कि हम लोग रुकने के लिए यहां तैयार हुए है वाकिए ये काविल मुबारक बात है ये वाकिए है कि दाग पर बहुत कम काम हुआ है जो होना चाहिए उसके मताबक नहीं हुआ कल भी मकालाद पढ़े गए और ये आज के सेशन में छे मकाले पढ़े गए और उन छे मकालों में जहर है कि हमारे सीनियर प्रौफेसर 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 प्रौफेस अफ़ाल साब ने कही है कि दाग की मकबूलियत की वजह उनकी आम जो है इश्किया शायरी है कोई उनके है ना फलस्फा था ना कुछ के दाग सिर्फ अपने आप से और मैं समझता हूँ कि जो दाग ने इश्किया वो अपनी जात से इश्किया था वो सिर्फ अपने आप से करते थे क्या है उन्होंने कोई इस तरह का जैसे कि जिकर आया था शैनाज नभी साहवाद के मकाले में तसवफ का तो ये देखे ये मौजवात ऐसे होते हैं कि थोड़ा बहुत जिक जब रविश कोई भी शायर किसी शायरी करता है तो हर मौजव को हम कहें कि कुछ दो चार शैर निकाल कर कहें कि दा तसवफ के शायर थे ये सूफ ये शायर थे तो उससे इमेज नहीं बनती जो एक शनाखत बनती है वो उसके जिस पे सब इत्तफाक करते हैं यहां तीन मकाले ऐसे पढ़े गए पाजी अफजाल साब का पाजी जमाल साब का और डाक्टर एहमद महफूस साब का इन तीनों मकालों से जो बात सामने आई कि दाव जबान पर महारत रखते थे महावरे रोज मर्रा पर महारत रखते थे उसकी मकबूलियत की वज़ाई यही थी देखे आज मैं एक कल गुफटगो हो रही थी तो उसमें बात चली कि एक आम सी मिसाल है 1960 में मुगले आजम रिलीज हुई फिल्म मुगले आजम के आसिफ की जिसमें अउर्दू थी सिर्फ उर्दू कितनी मकबूल हुई थी कितने हिट हुई थी आठीए दहाई मैं रजिय सुल्तान आई कमाल अमरो हुई की बिलकुल फिलॉप हुई वो भी एहद होता है वो आम कमाल अमरोवी ने कहा फिलॉप होने की वज़ा कि अब उर्दू पढ़ने वाले नहीं रहे उर्दू बोलने वाले समझने वाले नहीं रहे इसलिए मेरी फिलॉप हुई गाक की मकबूलियत की वज़ा ये थी कि जो जमाल साब ने अपने बहुत अच्छी मिसालें इसलिए उन्हें 20 मिनट के बजाए 40 मिनट पढ़ने का मौक़ दिया गया बैली चलिए दो मिनट इन सदर की वज़े से कि उसमें जो मिसालें पेश की रोज मर्रा और महावरे के एतवार से वाकई दाख के बारे में कहा जाता था कि मुशायरे में इतने शायर कलाम पढ़ते हैं लेकिन जब बाहर मुशायरा खत्म होता था तो दाख का कलाम बाहर के लोग जो गुन गुनाते हुए जाते थे क्योंके वो डारेक्ट था गालिप का कलाम समझने के लिए आज भी हम कितने जद्व जहत करते हैं कितनी तहह निकालते हैं कितने मानी निकालते हैं लेकिन दाख की तो डारेक्ट शायरी थी इसलिए दाख से पहले उनका कलाम तौाइफों के कोटों पे चला जाता था दाख माफ कीजेगा मैं जब मकाला पढ़ूंगा तो उसमें मैंने ये बात किये दाग ना खोब सूरत थे ना खोब सीरत थे कि तवाइफें उन्हें पसंद करती है उन पर मड़ती है भी बात आई थी करील गया आज कि तवाइफें उनके पीछे पढ़ूंगा किस वज़ा से क्योंके दाग अपनी घजले देते थे अभी किसी के मकाले में था भी खुद सताय या ये सब चीज़ें तो हर आदमी चाहता है कि मेरे कलाम जो है जादे से जादे रिसालों में पढ़ा जाए जादे से जादे सिंगर गाएं ये एक मकबूलियत होती है एक चीज़ की तो दाग का कलाम ऐसा था कोटों पर जो तवाइफें गाती थी वहां जो सुनने वाले वहां वो फलसफियान घजले नहीं सुनाते इश्किया घजलें तो वो दाख की मकबूलियत की एक वजाती जो हमारे एमद महफूस साब ने भी बहुत से अशार कोट किये और अफजाल साब ने तो उसके पूरी तफसीर से उसे वजाहत की कि उसकी मकबूलियत के असबाब क्या थे तो ये मैं इन तीरों मकाला निगारों को मैं ये बुजर्ग है मेरे मैं मुबारक बात देता हूँ कि बहुत अच्छा हम मैं माफ कीज़ेगा मैंने तर्टी विसलिए बदली थी कि जब आपके मकाले से ज्यादा लोग इस्तफादा करें लेंच के वक तक काफी लोग आ जाते हैं शुरू में कम होते हैं तो कम सुन पाते हैं लोग बहराल अच्छा एक बकाला जो हमारे दोस्त साहव अली साब ने पढ़ा हां ने हमारी घड़े में नहीं हुए ना एक तो ये साहव अली साब बहुत अच्छा आपका मौज़ू बिलकुल अलग था लेकिन एक तो ये आप जड़ा देख लिएगा कि नवाब शमसुद्दीन के इंतकाल के बाद छोटी बेगम फखरू के पास नहीं गई थी फखरू से वाबस्ता नहीं हुई थी 35 में उनका इंतकाल हुआ, 44 में वो महाँ उनसे वाबस्ता हुई थी वो खासा तुरावली के यहां घर में थी जब तक वो और दूसरे ये कि 1557 के ख़दर के वक उनहें नहीं निकाला गया था बलके उस से पहले 56 में इंतकाल के वosion के वहं दो तिया गया था असलमें दाख की खुशकिसमती ये है कि दाख ने हजारों शागिड पैदा किये हमारे सगीर अफ़ाहिम साब ने जो मकाला पड़ा है मैं समझता हूं कि मैंने भी कुछ इंशाए दाख जो है उसकी कुछ खुतूत पड़े थे वाकिया ये है कि आपने देखे होंगे कि दाख के जो खुतूत हैं जो उन्होंने रामपुर के नवाबीन को लिखे हैं या हैदराबाद के नवाबीन को लिखे हैं उसमें एकसानियत है अल्काव तो थम्हें तक्रीबल एक ही है बदला नही है और जो मदद हमें उस एहद को समझने के लिए गालिब के खुतूत से मिलती है दाक से नहीं मिलती है दाक के खुतूत में गालिब का अंदाज उन खुतूत में मिलता है जो उन्होंने तवाइफों को लिखे हैं या दोस्तों को लिखे हैं बागी बहुत अपने सरसरी से खानदानी मालूमात या दूसरी मालूमात इनका जिक्र है लेकिन इसकी जरूरत है कि दाक के खुतूत पे अलग से काम हो बहुत बहुत शुक्रिया आप हज़रात के